इंडिया नियूस हरियान के बाद आप से फिर मुलाकात हो रही है और आप उसी अवस्था में दिख रहे हैं मुझे गारी में ही सफर करते दिख रहे हैं लेकिन गारी रोक लीजेगा ताकि बात इत्म इनान से हो जाए ये मेरी आप से गुजारिश है मैं विलकुल आपकी बात समझ रहा हूं और मैं मौती चाहूंगा कि मैं समय रहते किसी ठाने पर नहीं पहुंचा मैं रस्ते में ही था क्योंकि एलेक्शन का टाइम है और देरात रही है तो बस पांच मिनिट के लिए आप गारी रोक लीजे जी कल भी हम बात्षित कर रहे थे तो जो जेजेपी के वारे परवक्ता थे चौदरी सा वो थोड़ा सा बुरा भी मान गए थे सवाल यह है कि अभी चुनाओं से पहले जो अपने सीपा सलार थे छे ने पार्टी से किनारा कर लिया इस चीज़ को आप किस तरीके से देखते हैं और पार्टी की रननीती क्या है सब्सक्राइब यह है कि जब पार्टी हमारी नई बनी थी तो बहुत सब्सक्राइब ने शामिल की लिए और वो लोग वैचारिक तौर पर अगर वो हमारे साथ आए और उस समय कुछ साउ केंडिडेट्स की आवशकता थी बहुत सारे नहीं लोग भी ले आए ऐसे में कुछ लोग जीत भी गए हमारे साथ कभी में मेल नहीं खाए और किसी का रुख जो पुराना भाजपा ही था उसका भाजपा की और कोई कॉंग्रेस का था जैसे इश्वर सिंग जी ते तो कुछ लोग आए चले गए से यूँ काईं मजबूत है बल्कि और संगत्र का आना-जञान चला रहता है चौधरी देविलाल जी ने वह स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स और बहुत सारे लोग उनसे राजनीती सीख के आगे बढ़ते रहें तो अच्छी बात है हमारी इस पार्ट शाला में भी कुछ लोग आए जिने जिने एमले का तकमा मिला और वो लोग चले गए मगर यह कोई चंता कविश है यह जब पार्टी शुरू हुई पिछले चुनाओं के दौर उस वक्त की बड़ी पार्टी थी भारतिय जन्ता पार्टी उसको आपके समर्थन के साथ सरकार बनाने में एक तरीके से मजबूर किया तो यह दो लड़कों की ताकत थी जो दस सीटें लेकर आ गए आज की तारीक में हालात क्या हैं और आप अपनी पार्टी को कहां पे चोड़के गए हैं कि कहीं ना कहीं नेगेटिव प्रैक्टर तो आपकी पार्टी के लिए पैदा होई रहा है इससे जे तक आवाज हमारी नहीं पहुंच पा रही है वापिस इनके साथ जुड़ेंगे और अभी जो बड़ी बहस है उसमें हमारा आज का जो मुद्दा है कि आने वाले जो चुनाओं हैं इन चुनाओं में जो राजनितिक पार्टियां हैं वो अपने जो आविदक हैं उन में इसे कैसे ये तै करेंगे कि कौन सा आविदक है जो इस बार हमें विजे दिला सकता है हमारी जो सीट्स हैं उसमें बढ़ोतरी कर सकता है तो इन तमाम चीजों को लेकर राज हम जो अलग-अलग राजनितिक दल है उनके विशेश महमानों को अपने साथ जोड़ेंगे उनके प्रवक्ताओं को अपने साथ जोड़ेंगे और इसी कड़ी में हम बात अभी जो कर रहे थे वो दिगविजे चौटाला से कर रहे थे कुछ नेटवर्क की दिकत के कारण उनसे हमारा संपर्क तूट गया है हमारी टीम लगातार उनको दुबारा से जोडने की कोशिश कर र तो वापस उनसे बात्चित का सिलसला जारी रखते हैं जे देख विजे जी अब आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं वाह अब तो आप बढ़िया फ्रेम में आगे हैं तैंक यू अब मजा आ रहा है अब आपकी गुंश्ती आवाज आ रही है पहले मजा नहीं आ रहा था ज क्योंकि आपके वर हमारी जो दोस्ती है वह बहुत पुरानी है तो अभी मैं आपसे यह पुछरों सीधा-सीधा कि अभी जो 2019 में जो पार्टी की हवा थी दस आप विधायक जीत कर आए एक बड़ी बात थी नई पार्टी थी अब क्या हालात हैं 2024 में कहां पर खड़ा के साथ रहने का हुए बारती जनता पार्टी के लोगों ने बीच रस्ते जहां हमें तो दोखा दिया ही वहां हरियाना प्रदेश की जनता को भी इस मारिफिक दोखा दिया कि जिन बुद्धों पर हमारा उनके साथ जटबंदन हुआ था चाहे 500 पेंशन थी या 55% जो पोर् पाय जबकि जटबंदन और समझोता जो था वो इसी मुद्धे पर गुआ था उसके बाद जब हम लोगसवा में गए तो वो गुसा लोगसवा में कही ना कहीं जादा संख्या में हमारे पर निकलने का काम है मगर अब जो है वो लोग ये कहते हैं कि भारती जनता पार्टी क साथ जाकर कि जो गलती की उस भूल को दुबारा ना करें और हम इस बात को स्विकारते भी हैं क्योंकि गलती को स्विकार लेना चाहिए जितनी जल्दी और हम ये मानते हैं कि आने वाले समय में बहुत बड़ी संख्या में हमारे लोग जीत करके जाएंगे ना के बल जीत कर के जाएंगे बलकि मैं बड़े विश्वास से कह सकता हूं कि चन्डीगर की विधान सबा का जो ताला है वो जन्ना एक जनता पार्टी की चावी से खुलेगा और मुकेश जी मैं ये भी विश्वास आपको दिलाता हूं कि पहली सीट जे-जे-बी की कोटे में डवाली की तो मैं आपको एडवास में शुब कामना दे दूं या गुड लग कह दूं लेकिन अभी आप जो कह रहे हैं कि भारती जन्ता पार्टी के साथ जो गठबंदन किया वो आपकी गलती थी है आज आप मान रहे हैं लेकिन जो आपके वोटर्स थे वो पांक साल से आपको इस ब पुझारे हो कि भाई ये गलती हमसे हो गई थी अब हम अलग हो गए हैं गुसा है उनमें नहीं है क्योंकि अब लगातार हम देख रहे हैं फील्ड में जा रहे हैं आप भी दूशन चोटाला जी भी आजे चोटाला जी आपके कारे करता भी तो क्या है अभी हालाते हजरा ल लेकिन कोशिश यही है कि आपके जहन में जो सवाल हैं उन सवालों को हम दिख विजे चोटाला से लें और उनका जो टेक है इस विशे पर जो वो अपनी पार्टी को लेकर आज कहना चाहते हैं वो आप सब के हम समक्ष रखें तो जो रिपोर्ट दिखाने के हम बात कर रहे रहे थे उस रिपोर्ट को जो दर्शक अभी हमारे साथ जुड़े हैं हम पेश करने जा रहे हैं और उसके बाद देख विजे चोटाला से दोबारा जुड़ने की कोशिश करेंगे देखिए यह बड़ी रिपोर्ट विधान सभा चुनाओ का काउंडाउन शुरू हो चुका है पांच सितंबर से नामांकन का दौर शुरू हो जाएगा लिहाजा सभी राजनेतिक दलों में टिक्टों को लेकर चिंतन और मन्थन का दौर चल रहा है गुरुग्राम में बीजेपी प्रदेश चुनाओ समीति की दो दियोसी बैठक हुई जसमें मुक्रमंत्री और प्रभारी से लेकर तमाम वरिश्ट नेता मौजूद रहे दावेदारों के नाम पर जिलेवार चर्चा हुई प्रदेश चुनाव समीती के ओर से नामों के पैनल हाई कमान को भेजे जाएंगे जहां टिक्टों पर फाइनल मोहर लगेगी 2024 के विदानसवा चुनाव को लेके सभी 90 विदानसवा शीटों पर सभी परत्यासियों के बारे में विस्तार से चच्चा हुई है और सभी ने अपने विचार रखे हैं और एक सूची जो तयार हुई है यह हम अपना जो किंद्रिय चुनाव समीती के सामने हम रखेंगे और उसके बाद हमारा जो पारलियमेंटरी बॉर्ड फैंसला करेगा जो कैंडिडेट्स के बाई डाटाज आए थे कैंडिडेट्स की रिक्वेस्ट आई थी उन सभी रिक्वेस्ट के उपर हर एक परतेक नाम के उपर गंबीरता से विचार वर्ष हुआ है और उस विचार वर्ष के बाद पांच-पांच लोगों का एक पैनल त्यार करके लगवख हर सीट के उपर कुछ सीट के उपर सिंगल पैनल सिंगल नाम का पैनल भी हुआ है कॉंग्रस के पास भी दावेदारों की लिस्ट लंबी है 90 विधान सभा सीटों के लिए करीब 2700 आवेदन मिले है इसलिए 26 अगस को दिल्ली में कॉंग्रस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक होगी चार दिन तक चलने वाली मेराथन बैठक में मन्थन किया जाएगा हालांकि प्रदेश के कॉंग्रस के वरिष्ट नेता जिताओ और टिकाओ उम्मिद्वारों को टिकट देने की बात कर रहे है हमारे प्रत्याशी जो हैं जो टिकेट पराती हैं उन सब के लिए क्या व्यवस्ता करना चाहिए उसका एक पूरा डिस्कुशन हुआ पहला जो हमारा एक बड़े बड़े महत्वपूर्णा डिसिशन वह था कि यहां जो कुछ भी के बारे में जो कुछ भी डिसिशन्स होगे उसमें आई कमांड को अंटीमेट ओटोरिटी हम सब दे रहे हैं तो एक त्राव पारित हुआ है दूसरा स्क्रीनिंग कमिटी की मिटिंग जो होगी वो 25-26 तारिक से शुरू होगी और 30 तारिक तक अपनी कारवाई समापत करने जा रहे हैं वो इंडिकेशन उसके चेर्मेन अजे माकन जी ने परसो दिया हुआ है आज हमारी ये PC की जो पहली मीटिंग हो रही है और परशोज तक जो है हमारे सभी साथियों को कहा गया है कि अब पूरे प्रदेश में भी हम सीनियर लीडरों को सब को कहेंगे कि जिसका जो कुछ भी किसी के नाम के लिए प्रस्ताव है हमारे PC के सदशों के उसे जेजेपी एक सितंबर के बाद उमिद्वारों के लिस्ट जादी करने का दावा कर रही है आम आदमी पार्टी का कहना है जीतने का माद्दा रखने वालों को टिकट दिया जाएगा वहीं इनेलो बस्पा का दावा है कि सरकार गठ बंधन की बनेगी और मैं तो चाहूंगा कि मुख्यमंत्री करनाल टिके रहे अभी तो लोगों को यह था कि छे महिने तीर महिने में काम करा देंगा आप देख लेना मुख्यमंत्री अगले दस दिन में करनाल वी दानसवा को भी छोड़के बागने के जब तक वह उम्मीद्वार की बोशना करने की में तो बहुत जल्दी जारी हो जाएगी अब तो चुनाव के डिक्लेरेशन भी हो गया तो बहुत जल्दी हो जाएगी दे आपको जीतना है चुनाओ तो जनता जिसको कहती है जनता से आप पुछो कि बहुत आपका लाएं इंटरेस लेकिए कि मुझे चुनाव लड़ना है और जनता अगर कहेगी कि फलाने आदमी को टिकेट दो वहां आदमी की पार्टी की प्येसे डिसाइड करती है कि उसाथ इस बार का विधान सबा चुनाओ कई मायनों में एहम है इसलिए आम से लेकर खास सभी को टिकेट की आस है लेकिन देखना ये होगा कि राजनेतिक दल अपने कारे करताओं या जिताओ उम्मिद्वारों पर भरुसा जताएंगे या फिर विरासत की परंपरा हावी रहेगी तो इस वक्त जो राजनेतिक पार्टियां हैं उनके लिए भी उम्मीद्वार का चैन करना कोई आसान बात नहीं है राजनेतिक पार्टियां जो अपने कारे करता हैं उन सभी कारे करताओं को खुश रखना चाहती हैं लेकिन ये जो कारे करता हैं और इसमें से जो टिकेट के परार्थी हैं जो इस विधान साबा चुनाव में खुद को विधायक के तौर पर देखते हैं विधायक के तौर चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उनकी संक्या काफी जादा है। कॉंग्रेस के हम बात कर रहे थे तो कॉंग्रेस में लगभग 2700 लोगों ने अपलाई किया है 90 सीटों के लिए यानि एक सीट पर लगभग 30 ऐसे लोग हैं एबरिज के हिसाब से जो विधायक बनना चाहते हैं टिकेट एक को मिलेगी तो बाकी जो 29 हैं और 29 लोगों के साथ जो उनके चाहने वाले हैं तो उनको कैसे संभाल के रखना है और एक जो आएगा उसकी विशेशता क्या हो नहीं है ये पार्टी को तै करना काफी टेडी खीर है दिग्विजे चोटाला एक बार फिर से हमारे साथ जुड़े हैं लगातार नेटवर्क की दिक्कत हो रही थी इसके लिए माफी चाहेंगे दिग्विजे जी आप से लेकिन अब जो बात हमारी बीच में अधूरी रह गी थी उ इस तरीके के उमीदवार आपके पास आ रहे हैं जो आपसे टिकेट मांग रहे हैं जेज़िपी की चुनाव में खड़ा होना चाह रहे हैं युगाओं की संख्या ज्यादा है या बात सामने यह आई थी कि जो बागी हैं उन पर आपका खास द्यान रहेगा इस बार दूद का जला चाहच को भी फूब कर दीता है और यह गल्दी हम इसली बार कर वैठे हैं कुछ नई लोगों को हमने इस तरह से किया मगर हम पार्टी लाइन के कैडर के वफादार लोगों को यह जिम्मेवारी देना पसंद करेंगे तो अभी जो पार्टी कैडर के लोग है लेगे अंटने में इस सी अद्यता को Șुनाव लड़ने में सक्षम है लेकिन आज सुभा जो आपका बयान आया वह बयान यह था कि आप महा अगठत मन्दन की साथ चुनाव लड़ेंगे तो.. आपो seri आपक्तर कॉन सी पार्टी यहोंगी.. नहीं, महा गठबंदन की बात मैंने कहीं atravland करेंगे जिसमें समान विचारधारा की साथ लाने का प्रयास करेंगे. महा गठबंदन तो मेडिया उसे टर्व गर गिला नहीं कहा था कि पुछ लोगों से हम समपर्ट में हैं और जल्द वो बातें जनता के सामने जब भी वो तैह हो जाएंगी जनता के सामने रखेंगे बिना तैह हुए आधार ही बात में आपके जिम्मेवार न्यूज चैनल पर नहीं करना चाहता है तो समाम चीज़ें तेह होंगी तो कुछ लोग हमारे साथ जरूरा जो आपकी पर्टार से इसमें बता सकते हैं कि कौन से ऐसे लोग हैं या दल हैं जिनकी तरफ आपकी पार्टी इस वक्त रुजहान कर सकती है किसान हो कमेरा हो गरीब हो मजदूर हो दलित हो बैकवर्ड हो 36 विरादरी जो हर्याना परदेश की किसान और कमेरे वर की विरादरी है उसकी सोच की हमायत करने वाली अगर कोई और पॉलिटिकल पार्टिया हैं अभी आप जानते हैं कि आज के पर ग्रिशे में इस करेंगे और उसमें हम कामियाब होंगे और बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ेंगे आपने एक सवाल कुछा था जब नेटवर्क कट गया आप था आपने कहा था कि कैसे आप पार्टी के प्रती इतना जोश बहने का काम करेंगे जब कि 2019 में बहुत जोश था जिस समय प तो टू सीट मैक्स दिखा रहे थी कुछ कहते थे मा बेटा तो जीज जाएंगे पार्टी क्या होगा यह पता नहीं उसके बावजूद जन्ना एक जन्ता पार्टी की जो लहर लास्क में बनी और आज भी उसकी चर्चा होती है और जब तक हरियाना की राजनितिक पर से जरूर होगी तो मैं ये बड़ा विश्वास से कह सकता हूं कि अभी कुछ दिन का इंजार करिए हमारा मैनिफेस्टो जब जन्ता के हमायती मैनिफेस्टो सामने आएगा तो हम लोगों का दिल जीतने में बहुत मजबूती से कामियाब होंगे और लोग हमें बोगी अभी क्योंकि आप दिखवेज जी मैनिफेस्टो की बात कर रहे हैं अभी जितनी भी पार्टी के मैनिफेस्टो आ रहे हैं उनमें जन्ता को लाब पहुंचाने के लिए होड सी मची है चाहे वो आप रिद्धा वस्ता पैंशन की बात करें चाहे आप स्टूडेंस के लिए बेरो तो क्योंकि आपके पढ़ी लिखी पार्टी है पर सबसे जादा पैंशन बढ़ाने का काम इस सरकार में हमने किया है और मैं एक तथे ये भी आपके सामने रखना चाहता हूं बीजेपी के लोगों के लोगों से बड़ी पॉलाइटली ये बात पूछना चाहता हूं कि आप की सरकार अन्ने प्रांतों में भी है मेरे इसाब से 10-12-15 प्रांतों में बीजेपी की अन्ने सरकार होगी है वहां पर पेंशन सित्व है क्या नस्दीक भी है 3,000,000 वो कितना संघर्च दुशन चुटाला को सरकार में बैठ कर करना पड़ा और उस बात को कितना लगातार कर दूँगा मगर पेंशन आप रिकावन सो कर दी इस बात से भी जब वो पीछे हट गए तो बीजेपी ने अपना असली चेहरा दिखा दिया तो कहीं ना कहीं दुशन चोटाला की नेक नियत साफ नियत परशाती है कि वो प्रोग्रेसिव पॉलिक्स करना चाहते हैं 55% आर अरक्षन रुका था तो शर्मानी चाहिए ऐसे लोगों को जिन लोगों जिन जिन पिशेतर परसेंट जैसे कानून से लोगों को फाइदा होना तो वहीं महिलाओं को अगर आज 50% आरक्षन दिया महिला आदी सर्पंच चुन करके आई हरियाना में आप किसी भी गाउं में जाएं हर अल्टरेटिव गाउं के अंदर एक महिला सर्पंच जरूर मिलेगी और वो आज शायद लोग इस बात की चर्चा मत करें मगर पेंशन जब चौदरी देविलाल जी ने शुरूप की थी उसके बाद उन्हें पॉलिटिकल खामिया जा बाद में बहुत ना पड़ा था मगर आज तक भी पेंशन को लोग याद करते हैं कि पेंशन चौदरी देविलाल जी की सबसे बड़ी दिन है मैं यह कह सकता हूं कि भविश्चे में जब भी राजनिती पर चर्चा होगी और महिलाओं की चर्चा होगी तो दुशन चोटाला को याद किया जाएगा जिस बन्दू सर छोटूराम इस बात पर लड़ाई लड़ी उनने सारी उमर टिकैत साप ने लड़ाई लड़ी चोई देविलाल जी ने सारी उमर इस बात पर लड़ाई लड़ी खाते में सीधा पैसा जाना चाहिए पिचोलिया सिस्टम कि फद्रकर के दिखाया तो बखाय है वह भूर्टा साथ को भी हमने ओपन किया था है अगर पूरो अधमेटिकल एक्वेजिन लोगों को नहीं बताते हैं वह चुटते गूंते हैं आज हम दोनों आमने सामने हैं और देख्विजे क्योंकि यह बात आपने मुझसे कही थी आपको याद होगी कि जो कॉंग्रेस हैं उनके घर तो हम चाहे भी नहीं पीते लड़की भी नहीं ब्याते यह बात आपने मैंसे कही थी याद है आपको यह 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 आपको है मैं इसी बात का चम्मा मान रहा हूं मैं हुड़ा साथ से की पूछना चाहता हूं कि वह नायव सिंग सेंड़ी की सरकार को लगाता च्टे संध्याबल सर यही थी और जब संध्याबल यही थी अपने बेटे को MP बनाना था तो सब कुछ कुर्बान कर दिया मैं और मेरा से आगे वो पड़ी नहीं पाए आज जब कोई किसान की बेटी या खेल खिलाडी विनेश्टोगाट की बात करनो आज उन्हें घर पर बुला क सब्सक्राइब कर दिया मगर विनेश्टोगाट को राज्यसभा बेजिने की बात पर चुप हो जाते हैं कि विरांसभा लडवा देगा अरे जब नंबर आपके साथ है सेंटिमेंट विनेश्ट के साथ है तो उसे चुनाव क्यों नहीं लडवाया तो जवाब नहीं उड़ अगर और भी तो बहुत सारी कैंडिडेट्स हैं ऐसे लोग हैं जो सामाने तोर पर सब लोगों को एकसेप्टेबल हैं उन लोगों को आगे क्यों नहीं किया कम से कम प्रयास क्यों नहीं किया हार और जीत दो पहदू हैं अब उड़्डा साहब जब चुनाव लड़ेंगे इसका मतलब भारती जनता पार्टी के सेंट्रल ऑफिस के आदेश को मानते हैं कांग्रेस पार्टी को नहीं किस ने किया एक चीज़ और आप से इमानदारी से सोचूँगा क्योंकि आप हमेशा इमानदारी से जवाब देते हैं जो विनेश फोग आठ है ये ओलम्पिक्स मे गई सो ग्राम इनका वजन जादा हो गया रूल्स के मुताबिक ये इनको मैडल नहीं मिला जिसका हर भारतीये को दिल से दुख है उनमें से मैं भी एक हूँ आप भी एक हैं और जिनोंने उनको ये सिक्षा दिक्षा दी वो भी हमारे बहुत अच्छे दोस्त है माविर हमारी देश की स्टार बनी है इसमें कोई दो राए नहीं लेकिन बाकि जो खिलाडी जीत कर आये हैं चाहे उसमें स्वान पड़क हासिल नहीं कर पाए भाला फैंकने की परतियोगी में तामे थे नीरज चोपडा उनको लेकर ये राजनीती नहीं हो रही है जो सरब जोथ है वो भी लेकर coastal मैं कोई को राजस्वऻ दो विनेश को हो राजस्वा भेजने की बहर दो यह क्या वोतों का पॉलरायजयेशन हो रहा है जाट नोन जाट बोटों का पॉलराइजेशन की बात नहीं है विनेश कोगाट का जब पैर टूका था आपको याद होगा दियो अलिम्टिक्स में तो हम स्टूडेंट पॉलिटिक्स करते थे मैं स्टूडेंट मैं इंसो का प्रधान था और मुझे अच्छी तरह याद है कि मेडल वज़ी उस समय स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे और उन्हें साफ इंकार कर दिया था कि मैं कोई मदद नहीं करूँगा क्योंकि ये मेडल जीत कर नहीं आई है चोट लगना खेल का एक्षा है तब हम लोगों ने सबसे पहले विनेश को उसका स्वागत किया और बच्चों में ये इसमें कोई अपनी ठपा नहीं रहा है मेरे संगठन के बच्चों ने 11 लाख एकत्रित करकत के सबसे पहले विनेश को और उस समय इकलोता संबान दिया विनेश कोगाट ने देश का नाम उचा किया वो संगर्ष करती हुई लड़ती हुई उनके साथ जो भी हुआ ब प्रितिक जवाब देना चाहा रहा हुँ कि संख्याबल आपके पास है हुड़ा साथ जनता को गुम्रा करने की जूर्थ नहीं और आपने अन्य खिलाडियों का नाम लिया मैं तो इस बात का भी एंडॉस करने वालों में से सबसे पहले था कि आप क्यों नहीं किसी खिलाड फिर वही चाल चलते हैं जो बीजेपी कहती है मैं आज बड़े विश्वास से कह सकता हूं कि हुड़ा साब को अगर फ्री हंड कांग्रेस में मिला तो वो टिक्ते भी वही बांटेंगे जो बीजेपी कही है अच्छा आपको बतला आप यह कह रहे हैं कि बीजेपी और जो क कांग्रेस का प्रायव अच्छे वो पेंदर सिंग हुड़ा है इसमें कोई दो राय है बहुत बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं और बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो संघर्ष की राग को चुनकर 10-10 सालों के कैदे खट लेते हैं सर यह कोई मच्चियों का खेल नहीं य पर लगता होगा जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं वो मैं समझ रहा हूं और हर्याना के जो लोग हैं वो भी समझ रहे होंगे कि 10 साल जेल में रहकर आये तो वह एक बड़ी बात थी और जाहिर है कि वह अलग चर्चा का विश्य होगा अब 2024 में आपके सर एक मुकेशी में जे एक रिट बात अपनी complete करने ये हुड़ा साफ हर बात से बचते क्यों है मैंने हुड़ा साफ से कहा था कि हमारे पर आप एलिगेशन लगाते हैं वीजेपी के साथ जाने का मैंने कहा था हुड़ा साफ से कि हुड़ा साफ ये बताइए कि दिगवजे चोटाला और डॉक मेरे पास है मगर जवाब में देते कहते हैं वो तो वो तो बच्चा है वो क्या जानता है तो इस तरह की बाते करकर के गुम्राह नहीं कर सकते जंता को आज कांग्रेज की एक अजीब सी हवा है क्योंकि लोग मोदी जी के खिलाप एक महौल था देश में सिर्फ उस बात की आपसे भी यही सवाल पूछता हूं कि अभी कमोवेश जो राजनीतिक हालात देखने को मिलते हैं प्रदेश में भाजपा की सरकार बनेगी आपने इंकार कर दिया है कि आप उनके साथ नहीं जाएंगे प्रदेश में अगर कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो क्या जेजेपी की उनको बहार से या अंदर से समर्थन दे सकती है घटबंधन कर सकती है यह विश्य की गर्व में है कि जनता किस दुराई पर ला करके खड़ा करती है या किस दिशा में आगे बढ़ाती है सर हमें थोड़ी पता था कि हमारी दस सीटें आएंगी और हलात ऐसे बन जाएंग सरकार को गिराने की बात आई और लोगों में एक आस और उमी जगी की नायव सिंग सेंगरी की अल्फमत की सरकार गिर सकती है तो हुड़ा साब फिर पीछे हट गए और अब राजे सभा की बात आई तो हम मैं कितने उधारन दू और कितने ना दू अब इससे तो मुझे विधायक तो आपको समर्थन दे देंगे वो मुझे पूरा घटना करम याद है अब 2024 में आप कहरें कि वक्त के हिसाब से इसका decision लिया जाएगा लेकिन एक decision पक्का है कि भाजपा के साथ नहीं जाएंगे Congress के साथ जाएंगे या नहीं जाएंगे वो इसलिए है कि उससे हमा जारी बहुत बड़ी गलती होगी हम बीजेपी के साथ की अलाइंस में जाती है क्योंकि जन्ता कुछ नेटवर्क लगातार सतारा है और दिग्विजे जी आपसे फिर थोड़ा सा नेटवर्क धोखा दे रहा है तो फिर आपसे अगली बार और लंबी बात करेंगे आज हमारे खट्टे में